हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि सभी बहुत अच्छे होंगे। तो जैसा कि हमारी यूपी टेट के लिए हमने ईवीएस की क्लास स्टार्ट की थी, यूपी टेट जिसका नोटिफिकेशन बहुत जल्दी आने वाला है, उसमें ईवीएस की हमने कल अपनी फर्स्ट क्लास स्टार्ट की थी, जिसमें ईवीएस की आपकी थ्योरी को कंप्लीट कराया था। तो ईवीएस की थ्योरी में जो हमने फर्स्ट पार्ट शुरू किया था, उस फर्स्ट पार्ट के बाद आज हमारी ये सेकंड क्लास है, जिसमें जो चीज़ें हमने कवर कर ली हैं उसके बाद की चीज़ें बताई जाएंगी। तो यूपी टेट के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट और बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल क्लास है। तो आप सभी लोगों को जिन्हें भी ये क्लास पसंद आए, सभी लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को सब्सक्राइब करें, सबसे ज़्यादा शेयर करें, ताकि कि जितनी भी वीडियोज़ हैं उन पे अगर अच्छा सा वॉच टाइम आता है, अच्छा से अच्छे से व्यूज़ वगैरह आते हैं, तो हम लोगों को भी थोड़ा मोटिवेशन मिलता है और आप लोगों के लिए और बेहतर वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। तो आज हमारी सेकंड क्लास है। सेकंड क्लास की थ्योरी में आज हम स्टार्ट करने वाले हैं। जैसा कि हमने पिछली क्लास में बताया था पर्यावरण किसे कहते हैं, पर्यावरण किन किन चीज़ों से मिलकर बना है, किस चीज़ को पर्यावरण का शाब्दिक अर्थ कहते हैं, उसके स्थल मंडल के बारे में बताना स्टार्ट किया था। तो जैसा कि हमारे फर्स्ट पार्ट में स्थल मंडल बता रहे थे कि स्थल मंडल के अंतर्गत क्या-क्या चीज़ें आती हैं, तो स्थल मंडल में नेक्स्ट चीज़ है मरुस्थल। तो हम आज पढ़ेंगे मरुस्थलों के बारे में जो कि स्थल मंडल में आते हैं। तो जो ये मरुस्थल है ये स्थल मंडल का ही एक पार्ट है। स्थल मंडल में जो मरुस्थल है वो किस प्रकार से है, तो जो मरुस्थल है वो कहते, सबसे फर्स्ट चीज होती है मरुस्थल कहते किसे हैं, तो भारी रेत से बने भूभागों को मरुस्थल कहा जाता है। यानी एक ऐसी जमीन जहां पर बहुत ज्यादा भारी मात्रा में एक बहुत बड़े भाग पर रेत की मात्रा की अधिकता होने वाले क्षेत्रों को मरुस्थल कहा जाता है। यहाँ पानी की न्यूनता होती है, यानी पानी बहुत कम मात्रा में होता है। जो मरुस्थल होते हैं वो एक प्रकार से रेतीला इलाका होता है और जो पानी की मात्रा होती है वो यहाँ पर बहुत कम होती है, अर्थात पानी बहुत कम मात्रा में पाया जाता है। तो जो मरुस्थल होते हैं वहाँ रेत की मात्रा अधिक होती है और पानी की मात्रा कम होती है। अतः यहाँ पर वनस्पतियां एवं आबादी की कमी रहती है। एक ऐसा स्थान जहाँ पर रेत अधिक हो और जहाँ पर पानी की मात्रा बहुत कम हो, तो उन जगहों पर वनस्पतियां हैं वो बहुत ही कम मात्रा में पाई जाएंगी। वनस्पतियां जैसे पेड़ पौधे हैं, जीव जंतु हैं, जानवर हैं, ये सभी चीजें ही ऐसे इलाके में बहुत कम पाई जाएंगी। जैसे कि सहारा मरुस्थल है, यानी सहारा मरुस्थल एक बहुत बड़ा मरुस्थल माना जाता है जो कि उत्तरी अफ्रीका में है। जो सहारा मरुस्थल है, अगर क्वेश्चन आता है कि सहारा मरुस्थल किस जगह है, तो सहारा मरुस्थल उत्तरी अफ्रीका में है, जो कि एक प्रकार से बहुत रेतीला इलाका है और यहाँ पानी की बहुत कमी है। जैसे कि थार का मरुस्थल है जो कि उत्तरी पश्चिमी भारत में स्थित है। जो थार मरुस्थल है उसमें भी पानी की बहुत कमी है और एक प्रकार से रेतीला इलाका है, कंकड़ीला इलाका है। तो इन सभी क्षेत्रों को जहां वनस्पतियों की कमी होती है, जहां रेतीला इलाका होता है, पानी की न्यूनता होती है, यानी पानी बहुत कम मात्रा में पाया जाता है, तो ऐसे स्थानों पर वनस्पतियां एवं आबादी क्षेत्र भी बहुत कम होता है, यानी वहां पर लोगों के निवास भी बहुत कम मात्रा में पाए जाते हैं।
उसके बाद नेक्स्ट में बात करते हैं द्वीप के बारे में। जो द्वीप होते हैं वो किन्हें कहते हैं? तो द्वीप ऐसे भूभागों को कहा जाता है। भूभाग का मतलब होता है पृथ्वी के ऐसा स्थल मंडल, ऐसी जगह, जैसे ये एक प्रकार से द्वीप माने जाते हैं। ऐसे भूभागों को कहा जाता है जो चारों ओर से जल से घिरे हुए होते हैं और बीच में एक स्थल की तरह होते हैं, जो कि भारत में 243 द्वीप हैं। यानी इंडिया के अंदर जो द्वीपों की संख्या है वो 243 है। जो द्वीप होते हैं वो क्या होते हैं? तो ये चारों तरफ से, यानी ये देखा जाए तो ये चारों तरफ से पानी से घिरे हुए होते हैं और बीच में ये एक स्थल में ये जमीन होती है। तो इस जो जमीन का पार्ट होता है इसे एक प्रकार से द्वीप कहा जाता है। ऐसा स्थान जो चारों तरफ से पानी से, आकाश से, वायुमंडल से, यानी ये चारों तरफ इसके पानी पाया जाएगा और जो बीच में ये जमीन है, इस जमीन पर जो वनस्पति है, इन सभी चीजों को द्वीप कहा जाता है। तो द्वीप ऐसे भूभाग होते हैं जो चारों ओर से जल से घिरे हुए होते हैं और बीच में एक स्थल की तरह जमीन होती है। तो भारत में अगर द्वीपों की संख्या पूछी जाती है तो कितनी है? 243, यानी कि 243 द्वीप इंडिया के अंदर हैं। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं हमारे जलमंडल के बारे में, जो कि हमारा स्थल मंडल है। स्थल मंडल जो कि हमारे वायुमंडल का एक पार्ट है। जो वायुमंडल है वो तीन चीजों से मुख्य रूप से मिलकर बना है, स्थल मंडल, जलमंडल और वायुमंडल। तो हमने हमारा स्थल मंडल कंप्लीट कर लिया है। उसके बाद है हमारा जलमंडल। जलमंडल किसे कहते हैं? तो जलमंडल पृथ्वी का वह भाग है जिस पर जल पाया जाता है। यह संपूर्ण पृथ्वी के सात बट्टे दस भाग पर है, यानी एक प्रकार से दस को अगर देखा जाए तो सात परसेंट भाग पर जल पाया जाता है। तो जो हमारी पृथ्वी है उस पर स्थल यानी कि जो भूमि है वो बहुत कम मात्रा में पाई जाती है और जो जल है ये बहुत अधिक मात्रा में है, यानी सात बट्टे दस परसेंट भाग पर जल पाया जाता है। तो ये आते हैं जलमंडल में। अब जलमंडल में कौन-कौन सी चीजें आती हैं? तो जलमंडल में आते हैं महासागर। जो महासागर हैं वो जलमंडल के अंतर्गत आएंगे। सागर हैं, नदियां हैं, झीलें हैं इत्यादि चीजें जो जल से भरी हुई हैं, जल जहां पर पाया जाता है उसे किसे कहते हैं? जलमंडल के अंतर्गत आते हैं। जैसे कि ये एक प्रकार से स्थल मंडल का पार्ट है और ये एक प्रकार से जलमंडल का पार्ट है। उसके बाद नेक्स्ट में बात करते हैं महासागर। तो जो महासागर है वो किसके अंतर्गत आएंगे? जलमंडल के, यानी ये एक प्रकार से जलमंडल कहा जा सकता है, ये एक प्रकार से जलमंडल का पार्ट है। तो ये महासागर जो कि है ये किस में आएंगे? जलमंडल में। तो जो महासागर है उनकी संख्या पांच है, यानी कि जो हमारे महासागर हैं उनकी संख्या कितनी है? पांच है, जो निम्न प्रकार से हैं, जैसे कि प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर, आर्कटिक महासागर और दक्षिणी महासागर। ये जो पांच महासागर है ये जलमंडल के अंतर्गत आते हैं। इन पांचों महासागरों में प्रशांत महासागर विश्व का सबसे बड़ा महासागर है। इन पांचों महासागरों में जो प्रशांत महासागर है वो विश्व का सबसे बड़ा महासागर है। इसमें सबसे गहरी गर्त मेरियाना गर्त इसी में स्थित है, यानी कि जो प्रशांत महासागर है इसी के अंदर जो मेरियाना गर्त है, जो कि विश्व की सबसे गहरी गर्त है, वो प्रशांत महासागर में स्थित है, प्रशांत महासागर में है। तो प्रशांत महासागर वर्ल्ड का सबसे बड़ा महासागर है और सबसे बड़ी जो गर्त है मेरियाना गर्त, वो प्रशांत महासागर में स्थित है। ये क्वेश्चन भी यूपी टेट में कई बार पूछा गया है। फिर नेक्स्ट बात करते हैं सागरों के बारे में और समुद्र के बारे में, यानी कि जो सागर है या समुद्र है वो किन्हें कहते हैं, ये किस प्रकार से एक जलमंडल का पार्ट है। तो जो ये सागर और समुद्र होते हैं ये भी एक प्रकार से जलमंडल का पार्ट है, ये भी जलमंडल के अंतर्गत आते हैं। तो विश्व में कुल 16 बड़े सागर हैं, यानी कि जो पूरे वर्ल्ड के अंदर देखे जाएं तो ऐसे 16 सागर हैं जो कि बहुत ज्यादा बड़ी संख्या में हैं, बहुत ज्यादा एरिया कवर करते हैं। इनमें से कुछ मुख्य हैं जैसे कि अरब सागर है, भूमध्य सागर है, हडसन की खाड़ी है, ये आदि प्रमुख हैं। यानी कि ये सागरों में, ये समुद्रों में बहुत ज्यादा बड़ी मात्रा में पाए जाते हैं। इन 16 बड़े महासागरों में कुछ मुख्य रूप से पूछे जाते हैं, जैसे अरब सागर है, भूमध्य सागर है, हडसन की खाड़ी है इत्यादि चीजें। ये मुख्य रूप से बहुत ज्यादा बड़े हैं। विश्व की पांच बड़ी नदियां निम्नलिखित हैं, यानी कि जो नदियों का पार्ट होता है ये भी जलमंडल के अंतर्गत आता है, क्योंकि इस जगह पर भी जल पाया जाता है। वो सभी चीजें जिनमें बहुत ज्यादा जल की मात्रा पाई जाती है वो सभी चीजें जल के अंतर्गत आएंगी। तो विश्व में पांच बड़ी नदियां निम्नलिखित हैं। एक है अमेजन नदी जो कि अफ्रीका में है, नील नदी जो कि अफ्रीका में है, मिसिसिपी नदी जो कि अमेरिका में है, यांगसी नदी चीन में है, ओबी नदी रूस में है। ये वर्ल्ड की पांच प्रमुख बड़ी नदियां हैं जो कि मतलब बहुत ज्यादा बड़ी है। भारत की सबसे लंबी नदी गंगा है जो कि विश्व में 31वें स्थान पर है, यानी कि पूरे वर्ल्ड में अगर देखी जाए भारत की सबसे लंबी नदी गंगा है, यानी कि जो कि विश्व में 31वें स्थान पर है। यानी जो गंगा का स्थान है वो पूरे वर्ल्ड के अंदर थर्टी फर्स्ट है, यानी 31वां स्थान है। जो अमेजन रिवर है, जो अमेजन नदी है जो कि अफ्रीका में पाई जाए, ये एक प्रकार से इस प्रकार से देखी जा सकती है। ये अमेजन रिवर है जो कि कहाँ पर है, अफ्रीका में है। ये कौन सी है, अमेजन रिवर।